Hello student, welcome once again. बच्चों इस वीडियो में हम लोग exercise 13.6 का फोर्थ वाला क्वेश्चन सॉल्व करेंगे। सिंपल सा क्वेश्चन है। यहाँ पर हमें लेटरल Surface Area दे दिया गया है सिलेंडर का 94.2 सेंटीमीटर का स्क्वायर, और साथ ही उसका हाइट भी हमको दे दिया गया है, यानी एक सिलेंडर है जिसका lateral surface area, side side का एरिया, जो कि हमने इसके बारे में मेरे हिसाब से exercise 13.3 में मेरे हिसाब से पढ़ा है, सिलेंडर का लेटरल Surface Area के बारे में जहाँ भी पढ़ा है आपको मैंने पढ़ाया है लेटरल Surface Area अभी कुछ दिन पहले, तो वो दे दिया गया है और उसका हाइट दे दिया गया है। हमको उसका रेडियस फाइंड करना है और वॉल्यूम फाइंड करना है। तो रेडियस फाइंड करने वाला टाइप इस टाइप से क्वेश्चन तो हमको पहले भी आ चुका है, जो पिछले एक्सरसाइज में जब वहाँ पर सिलेंडर आया था। तो, तो बस आपको कुछ नहीं करना, लेटरल Surface Area का फॉर्मूला लगाना है, वहाँ से आसानी से रेडियस मिल जाएगा आपको। और जब रेडियस मिल जाएगा तो हम लोग वॉल्यूम वाला जो फॉर्मूला इस वाले एक्सरसाइज में पढ़े हैं वो पुट करेंगे और आसानी से वॉल्यूम निकाल लेंगे। यहाँ पर यह ध्यान रखना है आपको कि इस बार जो पाई की वैल्यू आपको लेनी है वो 3.14 लेनी है, क्योंकि पहले हम लोग ट्वेंटी टू बाई जो सेवन लेते थे, क्यों लेते थे? क्योंकि नीचे का सेवन ऊपर के किसी ना किसी नंबर से कट हो जाता था, लेकिन हो सकता है इस बार कट नहीं हो रहा होगा, इसीलिए यहाँ पर आपको बोला गया कि पाई की वैल्यू आप इतना यूज़ कीजिए, आपका काम आसानी से हो जाएगा। चलिए जल्दी से सॉल्व करते हैं और देखते हैं कितना आसानी से काम होता है। तो देखो सबसे पहले तो इस तरीके से लिख लो, पहला क्वेश्चन जो कि हम लोग सॉल्व कर रहे हैं जिसमें रेडियस निकालना है, तो lateral surface area equal to 94.2 centimetre का स्क्वायर। लेटरल Surface Area और कर्व Surface Area में कंफ्यूज बिल्कुल मत होना, क्योंकि दोनों सेम चीज़ होते हैं। लेटरल Surface Area का मतलब यही होता है कि साइड साइड का जो एरिया होता है किसी भी सिलेंडर में उसको लेटरल Surface Area बोलते हैं, और शॉर्टकट में सी एस ए यानी कर्व Surface Area भी बोला जाता है। तो इसमें बिल्कुल भी कंफ्यूज मत होना, एग्जाम में अगर किसी भी वर्ड में आता है, अगर कर्व Surface Area के नाम से आए तो भी वही फॉर्मूला रहेगा, लेटरल Surface Area के नाम से आए तो भी वही फॉर्मूला रहेगा। ये भी चीज़ मैंने आपको पहले बता ही दिया था, फिर भी सोचा दोबारा से एक बार रिवाइज करा देता हूँ। तो लेटरल Surface Area का हमारा जो फॉर्मूला होता है वो होता है टू पाई आर एच, ठीक है। तो यानी कि हमको टू पाई आर एच की वैल्यू ही दी गई है 94.2 सेंटीमीटर का स्क्वायर। बस यहाँ पर जिसका जिसका आपको वैल्यू पता है उसको पुट कर लो और ट्रांसफर कर लो। तो देखो वैल्यू हमको पाई का पता है और एच का पता है, आर का पता नहीं है, तो यहाँ पर हम लोग इसका वैल्यू पुट कर लेते हैं। टू मल्टीप्लाई हो जाएगा 3.14, पाई का वैल्यू जो कि हमको बोला गया था, आर हमको पता नहीं उसको बाद में लिख लूँगा। एच की जगह में मैं लिख लेता हूँ 5, क्योंकि हमको एच जो है 5 सेंटीमीटर दिया गया था क्वेश्चन में, हिसाब से बोला गया था कि इट्स हाइट इज 5 सेंटीमीटर, तो एच की जगह में आप 5 कर लो और लास्ट में आप कर लो आर इक्वल के उस साइड में 94.2 सेंटीमीटर का स्क्वायर। अब देखो इसका जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो फाइव टू जब पहले 10 कर लो, 10 का जब 3.14 से मल्टीप्लाई होगा तो बस ये हमारा 1 डिजिट डेसिमल जो है आगे चला जाएगा। तो इधर जब आप मल्टीप्लाई करोगे तो ये हो जाएगा 31.4 मल्टीप्लाई आर इक्वल के उस पार में 94.2 सेंटीमीटर का स्क्वायर है। ध्यान रखना कि ये जो हमारा निकला है ना 31.4, ये सेंटीमीटर में है, क्योंकि जो 5 था वो सेंटीमीटर में था, तो इधर हमारे पास 1 सेंटीमीटर का वैल्यू है। अब चूंकि आर का वैल्यू निकालना है तो इसको इधर ट्रांसफर कर दो, तो आर इक्वल टू हो जाएगा हमारा 94.2 सेंटीमीटर का स्क्वायर और नीचे में आ जाएगा हमारा 31.4 सेंटीमीटर, ठीक है। जैसे कि मैंने बताया ये सेंटीमीटर में है, तो एक सेंटीमीटर से ऊपर का एक सेंटीमीटर कट हो जाएगा, तो आंसर जो हमारा आएगा वो लास्ट में सेंटीमीटर में आएगा। और जब आप इसको सॉल्व करोगे ना तो देखो डेसिमल वाले को अगर सॉल्व करने में दिक्कत है तो सिंपली आप क्या करो, डेसिमल हटा दो, ऊपर भी टेन का मल्टीप्लाई कर दो तो ये मेरा नाइन फोर टू बन जाएगा, और नीचे भी टेन का मल्टीप्लाई कर दो तो थ्री वन फोर बन जाएगा सेंटीमीटर। अब इसको जब आप कट करोगे तो थ्री टाइम में आपका पूरा पूरा कट हो जाएगा। देखो थ्री का टेबल में थ्री थ्री से नाइन होता है और फोर्टीन वन या फोर्टीन, फोर्टीन थ्री से हमारा फोर्टी टू हो जाता है। यानी कि आप जब इसको पूरा भी जब कट करोगे तो थ्री हंड्रेड फोर्टीन मल्टीप्लाई थ्री करके देख लेना, आपका पूरा पूरा नाइन हंड्रेड फोर्टी टू आ जाएगा, ठीक। तो यहाँ से हमारा जो रेडियस निकल गया वो निकल गया थ्री सेंटीमीटर। पहला क्वेश्चन होता है यहाँ पर सॉल्व। अब बस हमारे पास दूसरा क्वेश्चन बचा है, तो दूसरे क्वेश्चन में हमको बोला गया था वॉल्यूम निकालिए। अब वॉल्यूम का फॉर्मूला हमने इसी एक्सरसाइज में पढ़ा है, वो होता है पाई आर स्क्वायर एच। और मैंने जब आपको पिछले वाले भी वीडियो में बताया था कि आप क्या करो, एक कॉपी बना लो और उसमें पूरे फॉर्मूला लिखो। इस चैप्टर में जितने फॉर्मूला है ना बहुत काम के हैं, लाइफ टाइम आपके काम आएंगे। और यहाँ पर तो इस चैप्टर के बाद यानी एग्जाम वगैरह में तो काम आता ही आता है, तो एक बार बस पेज पलटना और आपको तुरंत रिवीजन हो जाएगा। इसलिए फॉर्मूला उसको एकदम इकट्ठा करके यहीं पर लिख लो, ठीक है। तो ये हमारा फॉर्मूला है, इस फॉर्मूला में पुट कर दो। पाई के जगह में हमको बोला गया है थ्री पॉइंट वन फोर, तो लिख लेते हैं। आर का स्क्वायर यानी कि थ्री का स्क्वायर हो जाएगा, तो थ्री मल्टीप्लाई थ्री कर लो, जैसे भी लिखना चाहो। थ्री का स्क्वायर नाइन ही होता है, कोई दिक्कत नहीं वैसे भी लिखोगे तो। और एच हमारे पास फाइव है। अब इन जब आप सभी का मल्टीप्लाई करोगे तो आपका आंसर लास्ट में आ जाएगा वन फोर वन और फिर थ्री जीरो आएगा। लेकिन हम लोग जानते क्या है कि यहाँ पर जब लास्ट में दो डिजिट के बाद देखो यहाँ पर डेसिमल है ना, डेसिमल के बाद दो डिजिट है, तो जब आपका इतना आंसर आ जाएगा इन सभी का मल्टीप्लाई करने के बाद, तो इधर से आप राइट साइड से दो डिजिट के बाद डेसिमल लगा देना, तो ये आपका आंसर हो जाएगा वन फोर वन पॉइंट में थ्री, और इधर जीरो है तो उसको नहीं लिखा जाता है जब हम लोग स्टैंडर्ड फॉर्म में लिखते हैं तो, तो one hundred forty one point three, और ये भी देखो मेरा सेंटीमीटर सेंटीमीटर मल्टीप्लाई सेंटीमीटर, तो सेंटीमीटर का क्यूब, इतना इसका वॉल्यूम निकल जाएगा। इस तरीके से इस क्वेश्चन को सॉल्व करना था। आई होप आपको बहुत अच्छे समझ में आ गया होगा। अगर कुछ भी डाउट हो आप मुझसे इंस्टाग्राम के थ्रू पूछ सकते हो। मिलेंगे अब हम लोग नेक्स्ट वाले वीडियो में, जहाँ पर जो आगे के क्वेश्चन हैं उनको भी मैं आपको इसी तरीके से सिंपल बेसिक कॉन्सेप्ट के साथ समझा दूंगा। Thank you for watching.